हलो दोस्तों जीते का निम्टों 46 में आपका स्वागत राज के इस वीडियो मैं आपके साथ डिसकस करने वाला हूँ विक्लिक करेंट अफियर्स MCQ कोश्चन्स यह February 2020 का फर्स्ट विक है जिसमें मैं 85 प्लस MCQ डिसकस करने वाला हूँ जो कि All Competitive Examination के लिए important है तो इस वीडियो को सुरू से अंतक देखे या चलिए शुरू करते हैं तो आए देखते हैं फ्रेंग्स पहला कोश्चन हमारा क्या है फर्स्ट कोश्चन है यानि कि राष्ट पिता महात्मा गांधी को उनकी कौनसी पुन्य तिथी पर 30 जनवरी को सरधांज ने दी है इसका सही जवाब है 72 यानि कि बहतरवी बात करते हैं नेक्स जो हमारा है विच डे वाज अब्जब्ड एस माटायस दे यानि कि किस दीन को सही दिवस के रूप में मनाया जाता है सही जवाब होगा 30 जनवरी सही जवाब है इसका 30 जनवरी आगे बात करते हैं नेक्स्ट इन विच सिटी 65 फिप्ट नेशनल स्कूल गेम्स अंडर 17 बोईज हैज विन इन ओग्रेटिर यानि कि किस सहर में 65 वे राश्ट्रिया स्कूल खेल अंडर 17 बोईज का उध घाटन कि गया गया है इसका सही जवाब होगा अगर तल्ला ने आगे बात करते हैं नेक्स्ट कॉश्छन से है इस इस एअज अलवेन किस खेल से संबन्ने थे इसका सही जवाब आपका है cycling से वे साइक्लिंग से संबन्दी थे, next बात करते हैं, who has been appointed by RBI as the member of monetary policy committee, MPC, यानि कि RBI ने मौत्रिक निती समीती के सद्यस्ट के रूप में किसे नुक्त किया गया है, इसका सही जबाब होगा जनक राजजी को, next बात करते हैं, friends, in which city, beating the retreat ceremony was held, यानि कि किस सहर में beating the retreat समा रोह आयुजीत किया गया है, इसका सही जबाब होगा, second number जो कि आपका new Delhi है, आगे बात करते हैं, who has won the 2020 Tyler Prize, यानि कि किसने 2020 Tyler Prize जीता है, सही जबाब है, पवन सुखदेव जी ने, next बात करते हैं, Indian Coast Guard, ICC commissioned its new interceptor, boat sea 448 at the new Mangalore port, who is the director general of Indian Coast Guard, यानि कि Indian Coast Guard ने new Mangalore port पर अपनी नई interceptor, now sea 448 का पड़ी चालन किया है, भारतिये टट रच्छक बल के महानिदेशक कौन है, इसका सही जबाब होगा, कि कृष्ण स्वामी नट राजन, कृष्ण स्वामी नट राजन, next बात करते हैं, इसका सही जबाब है, second थावर चंद गहलोट जी ने, next बात करते हैं, which state's legislative assembly will be paperless with the implementations of e-vidhan project, यानि कि कि स्राज की विधान सवा, e-vidhan परयोजना के कायानवन से कागज रहित होगी, सही जबाब इसका है, अरुनानिशल प्रदेश, next is, short film Ahuti has been selected to be screened at international film festival Rotterdam, नीदर्लाइंग's who is the film maker, यानि कि लगो film Ahuti को अंतररास्टिय फिल्म होट सब Rotterdam, नीदर्लाइंग प्रदसित होने के लिए चुना गया है, फिल्म के निर्माता कौन है, right answer है, लुबधक चटाजी, next question is, the first case of novel coronavirus has been recorded from which state, यानि किस राज से novel coronavirus का पहला मामला सामने आया है, right answer इसका है, केरला राज से, next is, which day, which word has been named the Oxford Hindi word of 2019, यानि किस सब्द को 2019 के Oxford Hindi सब्द का नाम दिया गया है, right answer is, संबिधान को, next is, Google has announced how much million dollar grants to promote news literacy among Indians, यानि कि Google ने भारतियों में समचार सक्षर्टा को बढ़ावा देने के लिए, कितने dollar अनुदान की घोसना की है, right answer इसका है, 1 million dollars, next is, which state has flagged off country's first fruit train, यानि किस राज ने देश की पहली false train को रवाना किया है, right answer है, इसका आंध्रप्रदेश, next is, Vidya Bal has passed away recently, she was the, यानि कि Vidya Bal का हाली में निधन हो गया, वो क्या थी, right answer इसका है, social activist, she was social activist, next is, who has been elected as the new CEO of IVM, अब देखिए, किसे IVM के नए CEO के रूप में चुना गया है, इसका right answer होगा, Arvind Krishna, IVM के नए CEO है, Arvind Krishna, next is, who has been appointed as India's next envoy to Nepal, यानि कि किसको नेपाल में भारत के अगले दूद के रूप में निधन क्या गया है, right answer इसका है, विने मोहन क्वात्रा, विने मोहन क्वात्रा जी इसके होंगे, new envoy, next is, a joint military training exercise between India and Bangladesh, will be conducted at Umroi Venghale, what is the name of exercise, भारत और बंगलादेस के बीच, एक सन्यूक्त सैंड प्रिशिक्षन अभ्यास, Umroi Venghale में आयोजित किया जाएगा, अभ्यास का नाम बताईए, इसका right answer होगा, Samriti, अभ्यास का नाम है, Samriti, next is, Indian women's team captain, Rani Rampal, become the first ever hockey player, to win the prestigious world game athletes of the year's award, she is from Beach State, question है, भारतिय महिला team की कप्तान, Rani Rampal, प्रतिषित world games athlete of the year, प्रुशकार जितने वाली, प्रहली होग की खिलारी बनी है, वह किस राज से है, right answer होगा, Maharas, sorry, इसका right answer है, Haryana से, she is from Haryana, next is, who released a special publication, on the Mahatma Gandhi assassination trial title, the assassination of Mahatma Gandhi trial, and verdicts 1948 to 1949, किसने Mahatma Gandhi हत्यकांट पर एक विशेज प्रकासन, जिसका, सिर्षक है Mahatma Gandhi के हत्या, परिक्षन और निर ने 1949 उन्चास जाड़ी किया है, right answer इसका है, M.S. Swami Natham, M.S. Swami Natham, next is, who will receive the prestigious French honor, Knight of Order of Arts and Letters, for her, outstanding contributions to the field of theater, किसको रंगमज के छेत्र में, पुद्कृिष्ट योगदान के लिए, प्रतिष्ठित फ्रांसिसी शम्मा, Knight of the Order of Arts and Letters मिलेगा, right answer इसका है, Sanjana Kapoor जी को, ये Sanjana Kapoor जी को मिलेगा, next is, word of control for cricket in India, BCCI has constituted cricket advisory committee, the committee comprises which of the following, यानि कि भारतिय क्रिकेट कंच्रोल बोड ने क्रिकेट सलाहकार समीती का गठन किया है, समीती में निमलिकित में से कौन शामिल है, इसका सही जबाब होगा, तीनों, यानि कि देखें यहाँ पे जेखेंगे, मदनलाल जी, रोदर प्रताफ सिंह, यान शुलक्षना नायक, ये तीनों के तीनों सामिल होंगे, नेक्स्ट इस, विच और्गनाजेशन हैस डिकलिरड एन इंटरनेशनल इमर्जेंशी ओवर दर नोवल क्रोनावाइरस फ्रों चाइना, यानि कि संगठा ने चीन के नोवल क्रोनावाइरस पर एक अंतरराष्टी अपातकाल घोशित किया है, राइट अंसर इसका है WHO, World Health Organization, नेक्स्ट बात करते हैं, आज पर एकनॉमिक सर्वेट 2019-20, इंडिया जीडिपी ग्रोथ फोर 2019-20, उडवी, यानि कि आर्थिक सर्वेक्षन 2019-20 के नुसर, नेक्स्ट के लिए भारत की GDP बृधी में दर्ज की जाए, कितने परसेंट में दर्ज की जाएगे, इसका राइट अंसर इस 5%, नेक्स्ट इस, हू प्रेजेंटेट दा एकनॉमिक सर्वेट 2019-20, यानि कि आर्थिक सर्वेक्षन 2019 और 2020 किसने प्रस्टूत किया है इसका right answer है निर्मला सीता रमन जी ने next is who prepares economic survey यानि कि आर्थिक सर्वेक्षन कौन तयार करता है तो इसका right answer होगा department of economic affairs next question is what economic survey is prepared under the guidance of the chief economic advisor of India who is the chief economic advisor of India यानि कि भारत के मुख आर्थिक सलाहकार के मार्ग दर्शक में आर्थिक सर्वेक्षन तयार किया जाता है भारत के कुछ आर्थिक मुख आर्थिक सलाहकार कौन होते है इसका right answer है krishnamurti subramanyam next is as per economic survey 2020 इंडिया GDP growth rate is expected to grow in the range of in 2020 2021 यानि कि आर्थिक सर्वेक्षन 2019 के नुशार 2021 में भारत की GDP ब्रिधी कितने के बीच में रहने की उमीद है तो इसका right answer होगा 6% से लेकर के 6.5% के बीच में next question is what as per economic survey 2019-20 इंडिया can raise its export market share to about how much percent by 2025 and how much by 2030 यानि कि आर्थिक सर्वेक्षन 2019 के नुशार भारत 2025 तक अपने निर्यात बजार हिस्ते जारी को लगभग कितने परतिशत और 2030 तक कितने परतिशत बरहा सकता है इसका right answer है 3.1 से 3.5 से लेकर के 6% तक 3.5 से लेकर के 6% तक वरहा सकता है next बात करते हैं आगे as per economic survey 2020 इंडिया can create how much well-paid jobs by 2025 and 8 crores by 2030 यानि के आर्थिक सर्वेक्षन 2019 के नुशार भारत 2025 तक कितने परतिशत कितने अच्छी तनखाव वाली नो करिया और 2030 तक 8 crore पैदा कर सकती है इसका right answer है 4 crore ठीक है 4 crore अच्छी job वाली अच्छी well-paid jobs create कर सकता है 2030 ठीक है आगे बात करते हैं senior journalist यूशुफ जामिल has been selected for the 2020 P.E.N. गौरी लंकेस award for democratic ideals C.E.S. from which state or union territory आनि के वरिष्ट पत्रकार यूशुफ जामिल को 2019 वीश के पेल गौरी लंकेस पुरसकार के लिए लोग तांत्रिक मुलियों के लिए चुना गया वक्की सराज केंदर साचित बर्दे से हैं इसका right answer होगा C.E.S. from Jammu and Kasmir Jammu and Kasmir से है वो Next according to Fikki Economic Outlook Survey इंडिया's gross domestic product growth rate has been projected at how much percent for financial year 2020 and 5.5% for 2021 यानि के फिक्की के आर्थिक outlook सरवेक्षन के अनुशार भारत के सकल घरेरुक उत्पाद GDP के ब्रिधित दर बितिये परस 2019-20 के लिए कितना प्रतिशत है और 2021 के लिए तो 5.5% इसका right answer होगा 5% अभी 2019-20 के लिए 5% है और 2020-20 के लिए 5.5% होगा आगे बात करते हैं Next Who has been appointed as the chair man of the central board of indirect taxes and customs यानि कि किसे केंदरिय अप्रतियक्ष कर और सिमा सुल्क बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में नुप्त किया गया है Right answer इसका होगा M. Ajit Kumar ji को Next बात करते हैं Sophia Kenin has won the women's single title of Austrian open by defeating Spain's Garvine Mugurza She is from which countries यानि कि Sophia Kenin ने Spain की Garvine Mugurza को हरा कर Australian Open का महिला एकल का किताब जीता है वह किस देश से है She is from USA वो USA से है, United States of America से है Novak Djokovic has won the main singles title of Australian open by defeating Dominic Thiem of Australia He is from which countries Novak Djokovic ने अस्टेडिया के Dominic Thiem को हरा कर Australian Open का पुरुषकार एकल जीत लिया है वह किस देश से है Right answer इसका है, Serbia से He is from Serbia Next is Ruby Gula Ruby Gula Flame Throated Bulbul Has been unveiled as the official musket of the 36th edition of the National Games Which state will host this event Ruby Gula Flame Throated Bulbul का अनावरन रास्टिये खेलो के 36 संस्करान के अधिकारिक सुभंकर के रूप में किया गया है Right answer is Goa Next is Which day is observed as the world wetlands day यानि कि कौन सा दीन विश्व आदरत भूमी दिवस के रूप में मनाया जाते इसका Right answer होगा 2 फरवरी को Next is Who has inaugulated the 34th सुरजकुंड International Crafts Mela in सुरजकुंड हर्याना यानि किसने हर्याने के सुरजकुंड में 34 वे सुरजकुंड अंतररास्टिये सिल्प मेले का उध्गार्टन किया है इसका Right answer है रामनात को मिंजिन हमारे President Next is First Coronavirus death outside China reported in which countries यानि कि चीन के बाहर पहला Coronavirus की मौत किस देश में हुई है Right answer इसका है Philippines में Next is what Which Indian Navy ship is providing human netarian assistance and disaster relief at Madagascar under Operation Vanilla यानि कि कौनसा भारतिय नौशेना जहाज Operation Vanilla के तहत मेगा Medagascar में मानविये सहायता और आपदा रहत प्रदान कर रहा है इसका Right answer है आयनेस राबत Next is In which cities एकुसे बुक एकुसी बुक fare has been inaugurated यानि किस सहर में एकुसी बुक पुस्तक मेले का उध्भाटन किया गया है इसका Right answer है धाका में धाका टका Next is Vice President M.Bank Gaya Naidu has inaugurated a skill development center in which city यानि किस सहर में उप राष्टपती M.Bank Gaya Naidu ने कौसल विकास केंदर का उध्भाटन किया है Right answer इसका है खुबली में Next is With which countries India has signed five M.E.U.S. for establishing A.D.U. Tourism Zone यानि किस देश के साथ भारत ने अडू परियाटन के छेतर के स्थापना के लिए पास सम्झाओता यापनों पर हस्ताक्षड किये है Right answer इसका है Myanmar Next is Tushar Khanjilal has passed very recently He was the यानि कि Tushar Khanjilal का हाली में निधन हो गया वो क्या थे तो वो एक राइटर थे लेखक थे Next is Who has been become first a deep person to roam across Atlantic Ocean यानि कि कौन Atlantic महासागर पार कर जाने वाले पहले बधिर ब्यक्ति वन गये इसका Right answer है Mo O'Brien Next is what Which country has banned exports of all kinds of personal protections equipments including clothings and masks used to protect people from airborne particles यानि किस देश ने सभी प्रकार के व्यक्तिगत सुरक्षाव करनों के निर्यात पर प्रतिवंध लगा दिया है जिसमें कपडे और मास्क सामिल है जो लोगों को वायू जनित कनों से बचाने में उपयोग किये जाते हैं इसका right answer हमारा इंडिया ने इस पे बैन लगाया Next is what Which editions of the Venial Mega Defense Exhibition's DEF Expo will be held in Lucknow यानि कि द्वी वार्षिक मेगा रक्षा प्रदर्षनी प्रदर्षने DEF Expo कौन सा संस्क्रान लगनों में आजवित किया जाएगा इसका right answer होगा 11th Next is what In which city's arts festival Kala Ghoda Kala Ghoda has been started यानि कि सहर में काला उच्छब यानि कि काला घोरा शुरू किया गया है इसका right answer है Mumbai में Next question is what Governments has constituted a task force to prevent the spread of the coronavirus infections in the countries Who is the member of task force यानि कि सरकार ने देश में coronavirus संक्रमान के प्रसार को रुकने के लिए एक task force का गढ़न किया Task force का सदश से कौन कौन है इसके right answer है हर्स वर्धन जी, एस देशंकर, जी किसान रेडी और हरदीब सिंग पूरी यानि कि सारे के सारे इनके members है Next is what Which state government declared novel coronavirus epidemic as a state calamity यानि कि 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 सराज सरकार ने novel coronavirus महामारी को राज आपता घोशित किया है इसका सही जबाब होगा के रला Next is M. Narayan Reddy has passed very recently He was the यानि कि M. Narayan Reddy का हाल ही में निधन हो गया वो क्या थे? वो थे एक politician यानि कि राज में था Next Which day is observed as world cancer day यानि कि कौन सा दिवस दिन विश्व cancer दिवस के रूप में मनाया जाता है इसका right answer है चार फरवरी चार फरवरी को बिश्व cancer दिवस के रूप में मनाया जाता है Next is Which city will host the 21st edition of International Indian Film Academy Awards IFA यानि कौन सा शहर अंतरास्तिय भारतिय फिल्म अकाडमी पुरुसकार IFA के एक आइसवे संस्करन की में जवानी करेगा इसका right answer होगा एक पहला है भोपाल और सेकंड नंबर जो है इंद ओर भोपाल और दोनो Next is what Which state has back the first positions for the implementations of प्रधान मंत्री मत्रु बंदना योजना यानि कि किस राज ने प्रधान मंत्री मात्री बंदना योजना के कायान वन यानि के लिए पहला स्थान प्राप्त किया इसका राइट अंसर है मदपर्देश Next Which country has become 54th members of the commonwealth यानि कौन सा देश राष्ट मंदल का 74 तरवा सदस बन गया इसका राइट अंसर है मालदीफ Next is what Who will be honored the मदपरदेश government's national किशोर कुमार शमान यानि कि किसे मदपरदेश सरकार के राष्टिय किशोर कुमार समान से समानित किया जाएगा इसके राइट अंसर है वहिदा रह्मान जी को Next is Who has been appointed as the next high commissioner of India to Canada किसे कनाडा में भारत के अगले उच्छाल युक्त के रूप में नुक्त किया जाएगा इसके राइट अंसर है second number अजय बिसारिया जी को Next is In which cities ministerial level defense dialogue between India and South Korea was held यानि कि किस सहर में भारत और दक्षिन कोडिया के बीच मंत्री अस्तरिय अस्तरिय रक्षा वारता अयुजित किया जाएगा इसके राइट अंसर नुदेल है Next is Which street government has launched the जन सेवक scheme यानि कि किस राज सरकार ने जन सेवक शुरू योजना शुरू किया है इसके राइट अंसर है करनाट का राज सरकार है Next is In which cities ministry of external affairs M.E.A. in partnership with the governments of Austria and Indonesia will organize the 4th East Asia Summit Conference on Maritime Security Corporation यानि किस सहर में Australia और Indonesia की सरकारों के साथ साज़दारे में विदेश मंत्राले समुदरी सुरक्षा सयोग पर 4th पूर्वी A.C.I. सिखर सम्मेलंस का एवजित करेगा यासका सरी जबाब होगा चेन नही Next is Rajasthan Chief Minister Ashok Gehlot dedicated the UNESCO World Heritage Certificates to which city यानि कि Rajasthan के मुख मंत्री Ashok Gehlot UNESCO के बिश्व धरोहर स्थल प्रमान पत्र को किस सहर को समर्पित किया राइट आंसर इसके है फिर्स जापूर Next question is DICGC has increased the insurance coverage for depositors in all insured banks to 5 lakhs Where is the headquarter of DICGC यानि कि DICGC ने सभी विमित बैंकों में जमा करताओं के लिए बिमा coverage बढ़ा कर 5 lakh कर दिया है DICGC का मुख्याले कहा है इसके राइट आंसर है मुंबई में इसका मुख्याले headquarter मुंबई में है Next question is Union government ruled out the disinvestment of भारत हावी Electricals Limited भेल Who is CMD केंद सरकार ने भारत हावी Electricals Limited भेल के वी निवेस से इनकार कर दिया CMD इसके कौन है इसके राइट आंसर है Nalin Shingal Next question On which day Indian Coast Guard has celebrated its 44th Raising Day यानि कि किस दिन भारतिय टट रच्छक ने अपना चववाली श्वास था अपना दिवस मनाया इसका राइट आंसर है 1st February को Next question Which country has declared a national emergency due to locust यानि किस देश ने टिड़ो के चलते राश्टी आपातकाली काल घोसित कर दिया इसके राइट आंसर is Somalia Somalia Next Indian Navy carried out a coastal security exercise What is the name of exercise यानि कि भार्तिय नौसिना ने एक टटिये सुरक्छा अभ्यास किया अभ्यास का नाम किया है राइट आंसर इसका है माल्टा अभ्यान अभ्यान Next question is Ravi Singh has been passed away recently He was the यानि कि Ravi Singh का हालिम निदन हो गया वो क्या थे वो एक ओडिया पोईट थे ओडिया पोईट कभी थे Next is Who has assumed charge as the managing director and chief executive officer of Canada Bank यानि किस ने Canada Bank के प्रवंधक निर्देशक और मुख कारीकारी अधिकारी के रुप में पद्वार ग्रहन किया है इसके राइट आंसर है L.B. प्रभाकर Next question is Who has been chosen as the Central Banker of the Year for the Asia Pacific reason by the Banker magazine यानि किसको the banker प्रत्री का द्वारा Asia प्रशांथ छेत्र के केंद्रिये Bank of the Year चुना गया है इसके राइट आंसर है सक्तिकांता दास जी को Next Who has been named Iraq's new prime minister यानि कि किसे इराक के नए प्रदान मंत्री के रूप में चुना गया है इसके राइट आंसर है मुहम्मद अल्लावी जी को Next question Who has been appointed as a member of the advisory commissions on Asian Americans and Pacific Icelanders by US President Donald Trump यानि किसको अमेरिकी राष्टपती Donald Trump ने ACI अमेरिक्यों और प्रसांत दीप शमूपर सलाहकार आयोग के सदस के रूप में नूप किया है इसका सही जबाब होगा प्रेम परमेश्वरान जी को प्रेम परमेश्वरान जी को है Next बात करते है यानि किस दिन महिला जनांग विक्रिती के विरोध सुन्य शहन सिलता के अंतरराष्टिय दिवस के रूप में मनाया जाता है राइट आंसर इसका होगा छे फरवरी को Next है इन विच सिटीस 22nd एडिशन अफ इंडिया इंटरनेशनल इंडिया इंटरनेशनल सीफूड शो 2020 विल भी है यानि किस सहर में भरतिय अंतरराष्टिय सीफूड शो के 22 वे संस्करान का योजन होगा इसका सही जवाब होगा कोची में Next Next question है इसका राइट आंसर है प्रमोध अगरवाल जी नहीं Next question is Union Cabinet has given its in-principle approval for setting setting up a major port at which state यानि किस राज में केंद्रिय मंत्री मंडल ने एक नए प्रमुक बंदरगा के स्थापना के लिए सैधानिक सैधानिक रूप से मंजोरी दिये यानि कि इसका एंसर जो होगा महरास्टा ने इसका मंजोरी दिया महरास्टा सरकार ने Next बात करते है Which state government police has started WhatsApp help line for women किस राज की पुलिस ने महिलाओं के लिए WhatsApp help line शुरू किया है बहुत ही अच्छा इनिस एक्टिब है यह है हमारा उत्राखंड उत्राखंड ने ऐसा किया है Next In which state Samaka Sarlama Zatra Sarlama Zatra A mega travel festival was celebratory यानि किस राज में एक सर्माका Samaka Sarlama उत्षात्रा उत्षब मनाए गया है इसका सही जबाब होगा Telangana थोड़ा सा नाम अजीब है Telangana में यह मनाए गया festival पर्टिकलो फेस्टिबल Next is Who will be India's good ambassadors for Tokyo Olympics यानि कि कौन Tokyo Olympics के लिए भारत के सभावना राजदूत होंगे इसका सही जबाब है Sort of Kamuli Next question is Jashwan Singh Kanwal has passed very recently He was the Jashwan Singh Kanwal का हाले में ने दरोंगे वो क्या थे इसके right answer होगा वो पंजाबी राइटर थे He was a पंजाबी राइटर Next is Which country is introducing a sustainable development fee for the regional tourism कौन सा देश चेतलिये प्रेटकों के लिए स्थाई विकास सुल के पेस कर रहा है इसका right answer है भूटान Next question friend With which country India has signed four MOUs in the field of research and higher education to strengthen their bilateral partnership क्यानि किस देश के साब भारत ने अपने दिवी पक्षिये साज़ेदारी को मजबूत करने के लिए अनुशनधान और उच्छ शिक्षा के छेत्र में चाह समझोता ग्यापन पर स्थाक्षर किये है इसका right answer होगा Norway Next is In which state L&T MBDA missile system has set up a missile integrations facility यानि किस राज में L&T MBDA missile system ने विशाईल एके करन स्थापित किया है इसका सही जबाब होगा Tamil Nadu ने Next question is Which country has declared national emergency to battle against locust Okay question repeat होगा इसका सही जबाब होगा Sengal Sorry Pakistan यानि किस देश ने Tiddo खिलाफ लडाई के लिए राष्टी आपातकाल की भुषना किये तो इसका सही जबाब होगा Pakistan Next is On which route IRCTC's third private train will be run यानि किस मार्ग पर आई IRCTC की तीसरी नेजी ट्रेल चलाई जाएगी तो इसका सही जबाब होगा Indoor to Baranasi Next है friends जो की second last question है In which cities 31st editions of India International Leather Fair 2020 was organized यानि किस सहर में भारत अंतररास्टी चमरा मिला 2020 के 35 संसकरण का आयोजन हुआ है इसका सही जबाब होगा चेन नहीं में Last question जो हमारा है वो है Which company has launched short form video app Tanji ठीक है Tangi किस company ने short form video app Tanji launch किया इसका right answer होगा Google ने तो ये थे पूरे सब्ता के सो भी importance MCQs बनते थे तो वीडियो देखने के लिए दोस्तो आपका बहुत बहुत धानवाद उमिद है ये वीडियो आपको पसंद लगा इसे like किजिए share किजिए और comment करना न भूले अगर आपको मारे चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को subscribe कर लिए और वेल आइकन को प्रेस कर लिजेगा इसका पिडियो मैं link अप कर दूँगा description box से आप चेक कर सकते हैं वहाँ से download कर सकते हैं और उसको revise करें